इस वीडियो में मैं आपको simplification सिखाने जा रहा हूं, वो भी fraction वाला। यहाँ पे आप क्वेश्चन देख सकते हैं कि थ्री वन बाय थ्री ये मिक्स fraction में है और ये सब fraction में है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। बोर्ड मार्क्स यूज करके simplify किस तरीके से किया जाता है इस वीडियो में मैं काफी आसान से आपको सिखाऊंगा। जैसे कि ये मिक्स fraction में है तो पहले fraction में कन्वर्ट करें। थ्री इंटू थ्री ये दोनों मल्टीप्लाई करना है, थ्री इंटू थ्री नाइन और वन क्या करना है, ऐड कर देना है। थ्री इंटू थ्री नाइन होता है, प्लस वन हो गया टेन। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे टेन डिवाइड बाय थ्री। ये डिवाइड है, इस डिवाइड को अगर हम लोग मल्टीप्लाई लिखेंगे तो क्या करना है, इसे चेंज करना है, ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर हो जाएगा। जिस टाइम, जिस वक्त भी ये डिवाइड को मल्टीप्लाई लिखें उसके बाद वाला जो fraction होता है उसे चेंज करें। ये हो जाएगा three by five minus one by ten है तो हमें यहाँ पे क्या लिखना है, वन बाई टेन ऑफ। अब ये टू इन, ये भी मिक्स fraction में है, इसे fraction में कन्वर्ट करना है। Two into two four, four plus one हो गया फाइव, तो five by two plus seven by four. ठीक है, यहाँ तक। नेक्स्ट स्टेप में आप देख सकते हैं कि ये थ्री और थ्री हो जाएगा कैंसिल, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, क्योंकि यहाँ पे मल्टीप्लाई था इसलिए टू बाई वन, तो हम लोग यहाँ पे टू लिख लेंगे, माइनस ये वन बाई टेन, ऑफ के जगह पे हमें लिखना है मल्टीप्लाई, ऑफ के जगह पे मल्टीप्लाई करने से क्या करेंगे, ऑफ मतलब मल्टीप्लाई होता है तो मल्टीप्लाई लिखें, उसके बाद five by two plus seven by four, off मतलब मल्टीप्लाई तो हमें यहाँ पर मल्टीप्लाई लिखना है। ठीक है, यहाँ तक। उसके बाद टू माइनस ये भी कैंसिल करेंगे, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन हो जाता है, तो वन इंटू वन हो गया one divided by two into two हो जाता है four plus seven by four. अब ये टू के नीचे कुछ नहीं है तो क्या लिखेंगे, वन। अब हमें एलसीएम लेना है, एलसीएम क्या चीज का, वन फोर फोर, तो एलसीएम वन फोर फोर का एलसीएम हो जाएगा फोर। ठीक है, तो फोर और वन क्या करना है, डिवाइड करना है। वन और फोर डिवाइड करेंगे तो फोर हो गया, फोर इंटू टू हो जाता है एट, माइनस का माइनस। अब ये फोर और ये फोर क्या करना है, डिवाइड करना है, ये दोनों डिवाइड करेंगे तो क्या आ गया वन। ओके, फोर और फोर को इस तरीके से डिवाइड करना है, फोर और फोर को डिवाइड करेंगे तो क्या आ गया वन। वन को ऊपर वाले नंबर से हमें क्या करना है, मल्टीप्लाई कर देना है। वन इंटू वन हो जाएगा यहाँ पर वन, यहाँ पे प्लस है तो प्लस लिखें, फोर और फोर को फिर डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा वन, वन को क्या चीज से मल्टीप्लाई करना है, सेवन से, वन इंटू सेवन हो गया यहाँ पर सेवन। अब इसे कैलकुलेट करें, ये दोनों ऐड करना है, सेवन और एट ऐड करना है, सेवन सेवन फोर्टीन फिफ्टीन, तो हमें यहाँ पे लिखना है fifteen minus one divided by four. ठीक है, अब ये दोनों सब्ट्रैक्ट करने, सब्ट्रैक्ट करने से क्या आ जाएगा यहाँ पर fourteen, fifteen minus one fourteen divided by four. अभी हमें क्या करना है, इसे रिड्यूस करना है। रिड्यूस किस तरह से करना है आप यहाँ पे देख सकते हैं, टू से ये जाएगा, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, टू टू ज़ा फोर, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे सेवन बाय टू हो गया आपका आंसर।
45 ऑफ थ्री बाई फाइव है तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे 45 ऑफ के जगह पे लिख लेंगे मल्टीप्लाई, ऑफ मतलब हो जाता है मल्टीप्लाई, थ्री बाई फाइव है तो यहाँ पे हम लोग लिख लेंगे थ्री बाई फाइव, डिवाइड का डिवाइड लिखना है। ये जो मिक्स fraction में है इसे fraction में कन्वर्ट करना है। सबसे पहले मल्टीप्लाई करें, थ्री इंटू वन थ्री और दो को क्या करना है ऐड कर देना है, three in one into one three हो गया और फोर फाइव, तो हम यहाँ पे लिखेंगे four five by three, three into one three, three plus two five, five by three. यहाँ पे प्लस है तो प्लस लिखें, थ्री ऑफ मतलब हो जाता है मल्टीप्लाई, तो लिखेंगे यहाँ पे मल्टीप्लाई वन बाय थ्री, तो यहाँ पे one by three minus ten, ठीक है यहाँ तक। उसके बाद फोर ये कैंसिल कर लेंगे, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव और नाइन थ्री ज़ा हो जाता है ट्वेंटी सेवन, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे ट्वेंटी सेवन। डिवाइड के जगह पे अगर मल्टीप्लाई लिखें तो डिवाइड के जगह पे मल्टीप्लाई लिखने से रेसिप्रोकल फाइंड आउट करना पड़ता है, जैसे कि ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर। तो यहाँ पे थ्री हम लोग ऊपर लिखेंगे और फाइव लिख लेंगे नीचे, प्लस यहाँ प्लस है तो प्लस लिखें। अब ये थ्री और थ्री क्या हो गया, कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे बचेगा वन, माइनस टेन है तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे माइनस टेन। इसके बाद देख लेते हैं ट्वेंटी सेवन और थ्री, ये दोनों को क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। ट्वेंटी सेवन इंटू थ्री हो जाएगा एटी वन, तो एटी वन डिवाइडेड बाय फाइव। अब ये दोनों हम क्या कर लेंगे, सब्ट्रैक्ट कर लेंगे। One minus nine, one minus one minus ten हो जाता है माइनस नाइन, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, माइनस नाइन। अब हमें एलसीएम लेना है, एलसीएम आ जाएगा फाइव। एलसीएम क्या है, यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे कुछ नहीं है तो वन, एलसीएम फाइव आ गया। फाइव और फाइव डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा वन, वन को एटी वन से मल्टीप्लाई करें तो हो जाएगा एटी वन माइनस, अब ये वन और फाइव को डिवाइड करना है, जैसे कि फाइव डिवाइड बाय वन क्या हो जाएगा फाइव, इस फाइव को ऊपर वाले नंबर से नाइन से मल्टीप्लाई कर देना है, ये हो जाएगा फोर्टी फाइव, ठीक है यहाँ तक। उसके बाद eighty one and forty five subtract करेंगे, ये दोनों सब्ट्रैक्ट करने से हो जाएगा थर्टी सिक्स, तो थर्टी सिक्स डिवाइडेड बाय फाइव। आप ये fraction में भी लिख सकते हैं या mixed fraction में भी लिख सकते हैं। mixed fraction में किस तरह से लिखना है वो मैं आपको सिखाऊंगा। जैसे कि यहाँ पे फाइव लिख लेते हैं और यहाँ पे थर्टी सिक्स लिख लेते हैं, ये दोनों डिवाइड करेंगे। फाइव कितना से थर्टी सिक्स और लेस देन थर्टी सिक्स आता है, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव और फाइव एट ज़ा फोर्टी हो जाता है, फोर्टी ज़्यादा हो गया तो सेवन से करेंगे, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव। यहाँ पे बचेगा क्या, यहाँ पर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वन, ये जो वन है ये ऊपर लिखना है और ये जो फाइव है ये नीचे लिखना है। तो यहाँ पे हम आंसर हो जाता है हमारा सेवन वन बाई फाइव। तो यहाँ पे आप क्वेश्चन देख सकते हैं forty three ऑफ वन बाई एटी सिक्स और ये है यहाँ पे क्वेश्चन fraction में है, ऑफ में है, बोर्ड मार्क्स यूज करके यू सॉल्व करना पड़ेगा। यहाँ पे 43 है तो 43 लिखें, ऑफ मतलब हो जाता है मल्टीप्लाई, वन बाई एटी सिक्स है तो हम लोग यहाँ पे वन बाई एटी सिक्स लिखेंगे। डिवाइड के जगह पे मल्टीप्लाई लिखना है, जब भी डिवाइड के जगह पे मल्टीप्लाई लिखें ये दोनों इंटरचेंज कर लें, नीचे का ऊपर ऊपर का नीचे, तो 14 बाय वन लिख लेते हैं यहाँ पर, मल्टीप्लाई है तो मल्टीप्लाई, टू बाय सेवन तो यहाँ पे टू बाय सेवन लिख लेते हैं, plus nine by four minus one by four. अब यहाँ पे हम लोग कैंसिल करेंगे, जैसे ये दोनों कैंसिल कर सकते हैं, फोर्टी थ्री वन ज़ा फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री टू ज़ा क्या हो जाता है एटी सिक्स हो जाता है, ठीक है यहाँ तक। उसके बाद वन बाई टू, तो यहाँ पे हम लोग वन बाई टू इंटू फोर्टीन, यहाँ वन नहीं ली लिखने से हो गया, into two by seven plus nine by four minus one by four. अब हमें फिर से यहाँ पे कैंसिल करना पड़ेगा, जैसे टू और टू हो गया कैंसिल, क्योंकि यहाँ भी मल्टीप्लाई यहाँ पे भी मल्टीप्लाई है, तो ये तीनों मल्टीप्लाई में है, इसलिए टू और टू हो गया कैंसिल, सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा हो गया फोर्टीन। अब यहाँ पे टू इंटू वन हो जाता है टू, तो यहाँ पे लिखेंगे हम लोग two plus nine by four minus one by four. अब हमें लेना है एलसीएम, यहाँ पे एलसीएम आ जाएगा फोर, क्योंकि यहाँ फोर है यहाँ फोर है, तो एलसीएम यहाँ पर हो जाएगा आपका फोर। ओके, फोर और टू को मल्टीप्लाई करें, फोर टू ज़ा एट, तो यहाँ पे हो जाएगा एट प्लस का प्लस, ये मल्टीप्लाई नहीं करना है क्योंकि इसके नीचे कुछ नहीं था, तो फोर और वन डिवाइड करना है सबसे पहले, ये समझ लें, फोर और वन डिवाइड करना है तो फोर आ गया, ये फोर को टू से मल्टीप्लाई करना है, फोर टू ज़ा एट हो जाता है, प्लस का प्लस लिख लेते हैं, ये फोर और फोर को डिवाइड करें, फोर और फोर को डिवाइड करेंगे तो हो गया वन, ये वन को नाइन से मल्टीप्लाई कर देना है, यहाँ पे आ जाएगा नाइन, ये माइनस है तो माइनस, फिर ये फोर और फोर है इसको डिवाइड करना है, सेम हो गया, फोर बाय फोर क्या होता है वन, वन को ऊपर वाले नंबर से वन से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो वन इंटू वन हो जाता है वन। अब हमें क्या करना है, ये दोनों ऐड करना है, एट प्लस नाइन हो जाता है आपको सेवनटीन, तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे seventeen minus one divide by four, ये दोनों सब्ट्रैक्ट कर लेंगे, सब्ट्रैक्ट करने से आ जाएगा sixteen divided by four, four one ज़ा फोर, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर बाय वन हो जाएगा फोर, तो आपका आंसर रहा four. Seven one by four minus six one by four है, तो ये मिक्स fraction में है, सबसे पहले fraction में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ये दोनों गुना करें मल्टीप्लाई करें, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट हो गया और वन क्या करना है जोड़ देना है, ट्वेंटी एट प्लस वन हो जाता है ट्वेंटी नाइन, तो यहाँ पे लिखेंगे twenty nine divided by four minus, ये दोनों मल्टीप्लाई करना है, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर और वन ऐड कर देना है ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव डिवाइडेड बाय फोर, ठीक है यहाँ तक। यहाँ पे ऑफ है तो ऑफ लिखेंगे, उसके बाद ये सेम टू सेम लिख लें इस लाइन में, नीचे वाले लाइन में क्या करेंगे इसे एलसीएम लेंगे, ठीक है, यहाँ तक। उसके बाद हमें यहाँ पे एलसीएम लेना है। जब भी देखिए ये नीचे denominator सेम हो तो काफ़ी आसान हो जाता है, सिर्फ हमें फोर लिखना है और ऊपर वाला नंबर लिख लेना है ट्वेंटी नाइन माइनस ट्वेंटी फाइव। अगर ये दोनों सेम है तो करना है ऐसा, सेम है तो फोर लिखें और ऊपर वाला नंबर लिख लेते हैं। यहाँ पे ऑफ का ऑफ, अगर सेम नहीं है तो हमें एलसीएम लेना है। एलसीएम किस तरीके से, फाइव और फिफ्टीन का एलसीएम यहाँ पे आप देख लिए, फाइव और फिफ्टीन, जैसे फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव थ्री ज़ा हो गया फिफ्टीन। अब ये मल्टीप्लाई कर देना है, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, तो इसका एलसीएम हो गया फिफ्टीन। अब ये दोनों डिवाइड करना है, फिफ्टीन और फाइव डिवाइड करना है, जैसे फिफ्टीन डिवाइडेड बाय फाइव, ये दोनों डिवाइड करना है, क्या आ जाएगा थ्री। ये थ्री को ऊपर वाले नंबर से हमें क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, थ्री इंटू टू सिक्स लिखना है, प्लस का प्लस। अब ये फिफ्टीन और फिफ्टीन डिवाइड कर लेना है इस तरीके से, फिफ्टीन डिवाइडेड बाय फिफ्टीन क्या आ गया वन, वन को ऊपर वाले नंबर से मल्टीप्लाई कर देना है, तो वन इंटू थ्री हो जाएगा थ्री। अब ये दोनों सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आ गया फोर डिवाइडेड बाय फोर, ऑफ का ऑफ लिखें, ये दोनों ऐड करेंगे हो जाएगा नाइन डिवाइडेड बाय फिफ्टीन, ठीक है यहाँ तक। अब ये फोर और फोर कैंसिल हो गया तो यहाँ पे लिखेंगे वन, ऑफ मतलब हो जाता है मल्टीप्लाई, तो लिखें मल्टीप्लाई, और यहाँ पे हो जाएगा nine by fifteen, nine by fifteen. अब ये थ्री से रिड्यूस हो जाएगा, जैसे कि थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, तो आपका आंसर आ गया three into one three by five. ये रहा आपका आंसर। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, नए हैं तो please subscribe and please share with your friends too.